व्रत की एक और ज़बरदस्त रेसिपी के साथ मैं लौटी हूँ, जिसका नाम है कुट्टू की पकौड़ी। ये टेस्टी और बारीक कुट्टू की पकौड़ी बनाना बहुत आसान है। देखिए ये कितनी क्रिस्प है। नवरात्रों के व्रत में हमें मन करता है कुछ ना कुछ अलग खाने का, तो ये कुट्टू की जो पकौड़ियाँ हैं बहुत ही क्रिस्प हैं, जैसे कि आप आवाज़ सुन सकते हैं। इसे बनाना भी आसान है और टेस्टी भी और हेल्दी भी बहुत है। मैं इस वीडियो में सारी टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपके साथ शेयर करूंगी कैसे इसे सही तरीके से बनाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका बैटर बना लेते हैं। एक बड़े से बाउल में इसमें डेढ़ सौ ग्राम सिंघाड़े का आटा लेना है, साथ ही साथ ऐड करना है डेढ़ सौ ग्राम कुट्टू का आटा। मैं यहाँ पे दो आटों को मिक्स करके बना रही हूँ। सिंघाड़े का आटा ठंडा होता है और कुट्टू का आटा गर्म। अब इसमें मैं ऐड करूँगी आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून Sendha namak. अपने टेस्ट के हिसाब से इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाइए और अच्छे से मिक्स करते जाइए ताकि कोई लम्स ना पड़े। एक बैटर बनाना है जिसकी कंसिस्टेंसी मीडियम हो। पानी जो ऐड करना है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। मैं यहाँ पे एक एक चीज़ इसलिए डिटेल में बता रही हूँ क्योंकि आपकी जो पकौड़ियाँ हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट बने, क्रिस्प बने। जो बैटर है बहुत पतला नहीं होना चाहिए क्योंकि आलू पे वो एक लेयर सी नहीं आएगी अगर बहुत पतला होगा ये। अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप इसे हाथ से भी घोल सकते हैं क्योंकि ये बैटर जो है वो बहुत अच्छा बनता है अगर हम हाथ से इसे घोलें, कोई लम्स नहीं पड़ते। कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च। ये व्रत स्पेशल रेसिपी है इसलिए तीखेपन के लिए मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची ऐड की है। आप चाहें तो देगी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं अगर आप व्रत में खाते हैं तो। अब ऐड करेंगे खूब सारा चॉप किया हुआ हरा धनिया। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये बैटर अब रेडी है। अब एक आलू लेना है, उसे अच्छे से वॉश कर लेना है। बिना छीले इसे स्लाइज़र की मदद से बारीक बारीक स्लाइस कर लेना है। स्लाइज़र नहीं है तो आप इसे हाथ से भी बारीक कट कर सकते हैं, पर इतना पतला नहीं होता है, इसलिए मैं स्लाइज़र का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे क्रिस्प और कुरकुरा बनाने के लिए एक तो ये बारीक स्लाइस होना चाहिए और साथ के साथ एक और बढ़िया टिप, इसे जैसे ही आप स्लाइस करें साथ के साथ ठंडे पानी में ऐड कर दें, इसकी वजह से ये नरम नहीं पड़ेगी। अब आती है इसे फ्राई करने की बारी। उसके लिए मैंने यहाँ पे आयरन की कढ़ाई ली है और उसमें ऐड किया है घी। आप इसे ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं, पर घी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आलू की स्लाइसेस को ना थोड़ी देर छन्नी में पसा देंगे एक दो मिनट पहले, ताकि इसका सारा पानी ड्रिप ऑफ हो जाए। अब जितनी आलू की पकौड़ी एक बारी में तलनी है आपको, वो सारी आलू स्लाइसेस आप इस बैटर में ऐड करेंगे और इसे पूरा अच्छे से कोट करेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद एक एक करके इन पकौड़ियों को उसमें ऐड करेंगे। फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। कोई भी चीज़ अगर आप हाई फ्लेम पे फ्राई कर रहे हैं वो बाहर से तो पक जाएगी पर अंदर से कच्ची रह जाएगी, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि ऑयल का टेम्परेचर क्या होना चाहिए। एक दो मिनट लगेंगे इसे फ्राई होने पर। जैसे ही ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगी ना तो हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर हो जाएगा इसका और ये अपने आप अलग-अलग हो जाएंगी। आप देख सकते हैं, देखिए ये चिपकी नहीं रह रही है, अब अलग-अलग हो गई है ये। अच्छे से फ्राई होने पर इसे निकाल लेंगे हम। तैयार है हमारी गर्मा-गर्म व्रत की पकौड़ी। इसे दही या फिर आलू की सब्जी के साथ सर्व करें। आलू की सब्जी की recipe का लिंक भी मैं इसमें शेयर कर दूंगी। चटपटी ये व्रत की पकौड़ियाँ बहुत ही crispy और क्रंची हैं, तो ज़रूर इस recipe को ट्राई करें। सिर्फ व्रत में ही क्यों, आप इस recipe को कभी भी बनाएं, बहुत Tasty लगती है ये recipe. मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया Tasty recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.